गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, मैं आपके साथ Anoop sihag एक और नए लेक्चर के साथ आपका स्वागत है आपके YouTube channel math by Anoop sihag में। हमारा कोर्स स्टार्ट था class +2 का, आज हम उसके चैप्टर नंबर 7 के लेक्चर नंबर 10 की बात करेंगे। हमारी Ex. 7.4 स्टार्ट है, आज हम उसकी स्टार्टिंग करेंगे। अब तक हमने डेरिवेटिव में तीन एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हो चुकी है अकॉर्डिंग टू एलिमेंट। आज हम उसकी कौन सी एक्सरसाइज लेके आ रहे हैं, फोर्थ एक्सरसाइज। पिछले नेक्स्ट लेक्चर में जो पीछे लेक्चर था हमने उसमें तीन टर्म का डेरिवेटिव और सीखा था। पहले जो सीख रखा है ट्रिग्नोमेट्रिक इनवर्स का सीख लिया था, तीन टर्म और आ गई थी आपके पास। एक था e की पावर x का, एक था y is equal to a की पावर x का, एक था y is equal to log of x का। यहाँ पे कोई भी फंक्शन हो सकता है, लेकिन मैं बस उसी हिसाब से चलता हूँ क्योंकि डेरिवेटिव करना क्या याद फिर इजी हो जाएगा। जैसे y का derivative dy by d x, e की पावर x का e की पावर x इंटू में डेरिवेटिव किसका, पावर का, कुछ भी पावर हो यहाँ पर। ए की x का भी सेम ऐसे ही है, dy by D x, a की पावर x डेरिवेटिव पावर का, और जो a है, a कोई भी कांस्टेंट है उसके साथ लॉगरिथमिक आएगा। log x का डेरिवेटिव है dy by d x one by x, जो भी टर्म होगी लॉगरिथमिक के पास वो डिवाइड में भेजेगा, जो डिवाइड में लिखी है उसी का क्या करेगा, डेरिवेटिव करेगा, और वो क्या टर्म है आपके पास, x है। ठीक है, तो कल हमने ये तीन सीखे थे, और आगे की अगर बात करें तो इन्हीं कंसेप्ट का पीछे वाली टर्म भी आ जाएगी और ये भी क्या होती रहेगी, मिक्स होती रहेगी। पहला क्वेश्चन हम y is equal to e की पावर एक्स स्क्वायर इसका जिक्र करें। Y का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, dy by D x, और e के कुछ भी दिखे, e की पावर कुछ भी हो, आप बच्चों ने क्या लिखना, उसको सेम लिखना है। जो भी उसकी पावर है आपने उसका क्या करना है, डेरिवेटिव करना है। आपको क्या मिला, एक्स स्क्वायर, e की पावर सेम सेम था, देखो सेम चला, पावर का डेरिवेटिव, पावर क्या है एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव पावर आगे, पावर में से एक कम, और लो जी हमारा आंसर आ गया। ठीक है, same y is equal to एक, e और a सेम है क्योंकि log ऑफ e की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। Y का derivative dy by d x, a की पावर कुछ भी हो सेम, a की पावर कुछ भी हो सेम, और क्या करेंगे हम, पावर का डेरिवेटिव, और डेरिवेटिव में जो पावर है वो इनवर्स का एक फंक्शन है। क्या है, इनवर्स का एक फंक्शन है। हम इसके अकॉर्डिंग क्या कर देंगे, उसका डेरिवेटिव कर देंगे। तो देखिए dy by D x Is equal to होगा ए की पावर थी सेम, पावर का डेरिवेटिव करना है, डी बाई डी एक्स आपको ये बताता है कि हम इस टर्म का डेरिवेटिव करेंगे। ये एक इनवर्स का फंक्शन है, पिछले लेक्चर में हमने सीखा था, दो लेक्चरों में इनवर्स, साइन इनवर्स का वन ओवर रूट में जो भी वैल्यू है, जो इसका एंगल उसका स्क्वायर और उसी का डेरिवेटिव करते हैं। ये क्या है, x इंटू में इसका derivative, d y by d x आपके पास हो जाएगा ए की power sine inverse x root में वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये आपका आंसर आ गया है ही नहीं आंसर तो बिल्कुल इजी इजी क्वेश्चन है। अगर मैं बात करूं ये question y is equal to, y is equal to a की power two x log sine root x. कोई सोचेगा तीन फंक्शन, एक, एक लॉग एक साइन, ये लॉगरिथमिक का पूरा बेस का काम करेगा। हमारे पास दो फंक्शन है, जब भी दो टर्म मल्टीप्लाई में होगी तो हमेशा मल्टीप्लाई रूल अप्लाई करेंगे। अगर आपको कहीं पर डेरिवेटिव करना पड़ जाए और दो टर्म मिलती है, हमेशा कौन सा रूल लगता है, मल्टीप्लाई। Y का dy by d x, a की पावर टू एक्स सेम, इस टर्म का हम क्या करेंगे, derivative, log of sine root x का क्या करेंगे, derivative, plus log of sine root x same, इसका डेरिवेटिव अब करना ही, मतलब दो में से करना तो एक का ही है, लेकिन पहले वो रूल क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। ऐसा कभी नहीं करना इसका भी कर देंगे और इसका भी कर देंगे, गलत हो जाएगा। Log sine root x derivative a की टू एक्स का, अब आगे आप इसका क्या कर दो, डेरिवेटिव, ए की पावर टू एक्स सेम है, डेरिवेटिव करना ही नहीं आपने। लॉगरिथमिक मिला, लॉगरिथमिक ये कहता है जो भी टर्म है लॉग के पास उसको डिवाइड में भेज दीजिए, और जो डिवाइड में आप भेज रहे हो उसका आपने क्या करना है, डेरिवेटिव। मैं डेरिवेटिव किसका लिखूंगा, साइन रूट एक्स का, plus log of sine root x, log of sine root x जो बेस है इसका। आपको ए की टू एक्स मिला, ए की टू एक्स का डेरिवेटिव ए की पावर टू एक्स सेम, और लॉग ऑफ ए आएगा, पावर का डेरिवेटिव होगा टू एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, टू।
देखो यहां तक हो गया। आगे आपको अभी भी क्वेश्चन में डेरिवेटिव नजर आता है, डेरिवेटिव नजर आता है तो उसका क्या करना पड़ेगा, हमें डेरिवेटिव करना पड़ेगा। इस टर्म का तो हो चुका है, ये तो सेम चलेगी, प्लस में यहाँ पे सेम चलेगी, बस इस इसमें जो बचा है देखो मैं यहाँ लिख देता हूं, ए की power two x sine root x, मेरे को साइन का डेरिवेटिव करना, साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, कोस, एंगल सेम, एंगल का डेरिवेटिव, एंगल क्या है? रूट एक्स, जब भी रूट दिखे मन से आवाज आएगी, वन बाय टू लिखेंगे, रूट सेम लिखेंगे जो फंक्शन है, रूट के नीचे जो टर्म है, रूट के नीचे जो टर्म है क्या है एक्स, और एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा वन। ठीक है, तो हमारे पास ये आ गया और प्लस में ये हमारा क्या है आंसर है। तो आपके पास जो मैंने दो पार्ट करवाए, ये फर्स्ट क्वेश्चन के पार्ट है, वो आपके पास सेकंड क्वेश्चन का क्या है पार्ट है। और पार्ट देखिए आज हम चार तक के क्वेश्चन करेंगे इस लेक्चर में। कल संडे है, देखते हैं अगर लेक्चर का टाइम होगा तो बना देंगे, अदरवाइज मंडे को आपको क्या मिलेगा बेटा, लेक्चर मिलेगा। और आप अपनी कॉपी साथ की साथ कंप्लीट बनाते रहें। हम छोटे छोटे तीन तीन चार चार क्वेश्चन इसलिए कर रहे हैं कि जो बात बताएं आप इजी से समझ सको तीन या चार क्वेश्चन लेक्चर में, और फिर अपने आप शांति से जब आपका मन शांत हो लेक्चर सुनने के बाद उसी समय वो क्वेश्चन करोगे तो आपको इजी लगेगा। रिवाइज करना है अगले दिन फिर सुन लो उसको, स्पीड फास्ट करके सुन सकते हो आप। यूट्यूब चैनल पे ऑप्शन होता है कि हम जो हम यहाँ पे पढ़ा रहे हैं अगर किसी को स्पीड स्लो लग रही है तो आप स्पीड अपनी फास्ट कर सकते हो, तो वही लेक्चर दोबारा से क्या हो जाएगा आपका रिवाइज हो जाएगा। तो आगे हम बात करें y is equal to log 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 of x की पावर फोर क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है आपके पास। इसको हम कैसे सोल्व करेंगे? जब भी हमने बोला हमारा टकराव किससे हुआ, लॉग से, कोई और दूसरी टर्म नहीं, क्योंकि ये इसका बेस है, ये इसका बेस है और इसका बेस ये है, तो अपने आप में ये एक ही टर्म है, मल्टीप्लाई रूल पे हम नहीं जा सकते। लॉगरिथमिक ने ये बोला है डेरिवेटिव में y का डेरिवेटिव तो क्या हो जाएगा dy by D x, y का डेरिवेटिव तो क्या हो जाएगा dy by d x. Logarithmic के पास जो भी टर्म है ये टर्म है, आपने क्या करना है कुछ भी हो वो डिवाइड में लिखना है, सेम डिवाइड में लिखना है, लिख दिया। फिर जो यहां डिवाइड में लिखा आपने, जो यहां लिखा इसी का इंटू में क्या करना है डेरिवेटिव, इंटू में क्या करना है डेरिवेटिव।
log log x की फोर। फिर हम डेरिवेटिव पे गए, हमने देखा फिर से लॉगरिथमिक टर्म आ गई। हमें पता है लॉगरिथमिक का डेरिवेटिव करना आता है, जो भी उसके पास वैल्यू है अगले स्टेप में क्या होगा, लॉग लॉग ऑफ एक्स की पावर फोर, ये सेम है, आपने इसका डेरिवेटिव करना था। फिर देखा लॉगरिथमिक के पास जो भी टर्म है उसका बेस का काम कर रही है, आप उस टर्म को डिवाइड में भेज दोगे, डिवाइड में भेज दो इसको। और फिर कहता है जो टर्म आपने डिवाइड में भेजी आप उसका क्या करोगे, डेरिवेटिव करोगे। डेरिवेटिव हम किसका करेंगे, लॉग एक्स की फोर का। रूल नहीं ब्रेक करना बस हमें। लॉगरिथमिक ने यह बोला था जो टर्म डिवाइड में भेजो उसका डेरिवेटिव छोटे छोटे टुकड़े करके। अगर आपका भाई कभी कई बार मुकाबला बहुत शक्तिशाली से होता है तो धीरे धीरे क्या करना पड़ेगा, उसको ब्रेक करना पड़ेगा। ये इतनी बड़ी टर्म थी, हम धीरे धीरे इसके स्टेप पे गए और इसको क्या करने लगे, ब्रेक करने लगे। एक टाइम में एक का ही डेरिवेटिव कर सकते हैं उसके पास डिवाइड में, फिर इसका डेरिवेटिव करना था इसके पास जो टर्म थी डिवाइड में। अब यहाँ पहुंच गए तो अपने पास क्या होगा, one by log log of x की फोर, इसका सेम इस टर्म का डेरिवेटिव लॉगरिथमिक के पास जो भी है, इस बार क्या है, x की पावर फोर है, वो डिवाइड में भेजेंगे। जो टर्म डिवाइड में भेजी उसी टर्म का हम क्या करेंगे, डेरिवेटिव। ठीक है, तो देखो बेटा one by log of <clears throat> log x की four, one by log x की फोर, वन बाय एक्स की फोर है और एक्स की फोर का डेरिवेटिव फोर एक्स क्यूब। इससे ये टर्म कैंसिल होकर आपका क्या बच जाएगा, एक्स बच जाएगा। एक्स की पावर चार थी, कैंसिल होकर क्या आ जाएगा, एक्स। फोर बाई एक्स आपका आंसर होगा बेटा, four divide by x log log x की फोर, एक टर्म तो ये है आपके पास और एक लॉग एक्स की फोर है, ये आपका आंसर है। ठीक है, अपने आप को पजल नहीं होने देना, धैर्य रखना है, उस चीज़ को समझना है क्या दो टर्म है, कैसे हम इसका डेरिवेटिव करें। दो टर्म मिलती है तो मल्टीप्लाई रूल, ये आपको समझना पड़ेगा कि यहाँ पर टर्म दो है या एक है। ये लॉगरिथमिक इसका बेस होना चाहिए, फिर ये इसका बेस, ये इसका बेस, ये तो आपस में जुड़ी हुई एक हिस्सा है, अपने आप में ये किसका काम करेगा, एक टर्म का काम करेगा। हमारा ये क्वेश्चन भी हो गया है, ये भी हो गया। अब देखिए y is equal to Y is equal to x cube e की x cos x, ठीक है, y is equal to, अब यहां पर देखिए आप, यहां पर देखो कितने फंक्शन हैं, x cube एक, e की x दो, cos x तीन। अब तीन वाला तो रूल आप सोच रहे आया ही नहीं, या तो ऐसा कर लो बेटा आप इन दो को एक समझ लो, ये दूसरा मल्टीप्लाई रूल ऐसे लगा। अगर तीन टर्म आ जाती है या चार टर्म आ जाती है तब भी हम मल्टीप्लाई रूल में क्या कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। तो एक बार ये इरेज कर देते हैं, ये क्वेश्चन हमारा हो गया है। आपके पास अगर तीन टर्म भी आती है बेटा, आपने पजल नहीं होना, हम उसका भी मल्टीप्लाई रूल लगा सकते हैं। अब वो हमने जब मल्टीप्लाई रूल अप्लाई किया था तो हमने एग्जाम्पल लिया था, एक साइकिल पे दो बंदे बैठे हैं, दो फ्रेंड बैठे हैं, एक यू था और एक वी था। अब एक तीसरा और आ गया डब्लू, यू वी डब्लू। अब एक साथ एक टाइम में एक ही साइकिल चला सकता, दो बैठेंगे लेकिन अरेंजमेंट होगा, एक बार यू चलाएगा वी और डब्लू बैठेंगे, एक बार वी चलाएगा तो यू और डब्लू बैठेंगे, और डब्लू चलाएगा तो यू और वी बैठेंगे, अरेंजमेंट कर सकते हैं। जब आपके पास दो से ज़्यादा टर्म आती है, हमारी उसी थिंक का प्रयोग करेंगे हम। Y का डेरिवेटिव हम क्या लिखेंगे, dy by D x. इसको ब्रेक कर देंगे, x की क्यूब e की x सेम, डेरिवेटिव हम करेंगे cos x का, प्लस इस एक बार तो अब cos का नंबर लग गया, बारी बारी आपने नंबर लगाना, तीन टर्म है ना, दो को बैठा दो शांति से, x की क्यूब और मैं cos x को बैठा देता हूं, लेकिन डेरिवेटिव किसका करना पड़ेगा, e की x का, प्लस इस बार cos x और e की x को बैठा देते हैं, डेरिवेटिव किसका करना पड़ेगा, x की थ्री का। बस तीन टर्म देख के पजल होना ही नहीं हमने। अब जहां जहां आपको डेरिवेटिव दिखे उस उस टर्म का डेरिवेटिव करना। इसके पास नहीं है, इसके पास नहीं है, ये तो सेम बैठे रहेंगे, कोस का है, कोस का डेरिवेटिव कर दीजिए आप। कोस का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, माइनस, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक में जिनका नाम सी से स्टार्ट उनके खानदान में बीमारी थी, डेरिवेटिव होने के बाद क्या आता है, माइनस। ये बहुत काम आएगी, इंटीग्रेशन में जाएंगे ना तब भी इसी चीज़ का हम प्रयोग करते रहेंगे। सी वालों का वहाँ पे बोलेंगे जिनका नाम सी से स्टार्ट होता है उनके आंसर में क्या आएगा, माइनस। डाल बना के रखेंगे सी के नाम की, सी से नाम स्टार्ट नेगेटिव आएगा।
x की क्यूब कोस एक्स, ठीक है, ई की एक्स का डेरिवेटिव ई की एक्स पावर का डेरिवेटिव वन, कोस एक्स ई की एक्स, एक्स की थ्री का डेरिवेटिव थ्री एक्स स्क्वायर, हमारा आंसर आ गया। आप बच्चे इसमें से ई की एक्स कॉमन ले सकते हो, एक्स स्क्वायर कॉमन ले सकते हो, फिर जो बचेगा आपका वो क्या बच जाएगा, आंसर बच जाएगा। ठीक है, आ गई ये कहानी समझ में आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन जो और पार्ट लिखे हुए हैं आज के लेक्चर में 7.4 एक्सरसाइज के चार क्वेश्चन कवर होंगे। कितने क्वेश्चन कवर होंगे बेटा? चार। कल संडे है, अगर लेक्चर बनेगा तो बना देंगे। ठीक है, आप मेहनत करते रहिए, सब्सक्राइबर थोड़े थोड़े इंक्रीज कराते रहिए प्लीज़। हम जल्दी मतलब एक हज़ार हो जाएंगे, हम नौ सौ के राउंड है अभी, तो सौ की और ज़रूरत है। तो आप बच्चे अगर जो जुड़े हुए एक एक दो दो जोड़ेंगे, अपने साथ वालों को बोलेंगे तो हमारे जल्दी ही एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे। फिर ऐसा लाइव सेशन भी लेंगे और लाइव सेशन को अपलोड कर देंगे साथ में ही, वो आपके पास रिकॉर्डेड भी होगा। और लाइव में कई बार कई बात क्वेश्चन पढ़ाते समय ही मन में तब आती है और फिर बाद में भूल जाते हैं, तो आप वो बात अपनी साथ की साथ पूछ सकते हो। तो अपने पास अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, y is equal to e की x log x x square। एक और लिख लेता हूं मैं, y is equal to e की two x cos x x sin x। ठीक है, ये y is equal to हम किससे सोल्व करेंगे, डिवाइड रूल में दिखा, डिवाइड रूल में बांटेंगे पहले। हम y का डेरिवेटिव क्या लिखेंगे, dy by d x, x जो नीचे वाली टर्म है उसका होल स्क्वायर करेंगे, एक्स स्क्वायर ही है, स्क्वायर कर देंगे, ये ऊपर बुला लेगा। डिवाइड रूल ऐसे ही उन बातों से याद रखना है। दो फ्रेंड थे, नीचे वाला देख के खुश हो गया, स्क्वायर लगा दिया, चाय पानी के लिए ऊपर बुला लिया और ऊपर वाला काम करने लग गया। ऊपर वाले में इस बार दो का मिक्सर था, कई बार ऐसे भी तो हो सकते हैं जिस फ्रेंड से मिलने गए वहाँ पे दो फ्रेंड रहते हो, तो ई की एक्स लॉग एक्स, ये टर्म सेम, ऊपर वाली का मतलब डेरिवेटिव करेंगे माइनस, ऊपर वाले दोनों बैठ जाते हैं जिससे वो फ्रेंड मिलने गया था, और बारी किसकी आ जाती है काम करने की, जो फ्रेंड मिलने आया था, मिलने वाला हम यहाँ पे किसको समझ रहे हैं, डिवाइड वाले को, एक्स स्क्वायर। बांटा डिवाइड रूल में, आगे फॉलो कर देंगे। जहां आपको डेरिवेटिव पहले बांटना आना चाहिए, बांटने के बाद आपने क्या देखना, जिस जिसके साथ डेरिवेटिव है वहां पर आप क्या कर दीजिए, डेरिवेटिव कर दीजिए। एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई रूल लगाएंगे, देखो थोड़ा बेटा फ़ोन आ गया था बीच में, तो आप बच्चे यहाँ तक समझ गए होंगे। अगर किसी के साउंड में बीच में प्रॉब्लम हो गई हो तो मैं दोबारा बता देता हूँ। हम डिवाइड रूल था, हमने उसको बांट दिया, जहाँ जहाँ डेरिवेटिव दिखा उस टर्म का हम क्या करेंगे, डेरिवेटिव करेंगे। अब डेरिवेटिव में जहाँ पर ई की एक्स log x है, इसको हम किससे सोल्व करेंगे, मल्टीप्लाई रूल से सोल्व करेंगे। एक्स स्क्वायर ई की x log x multiply rule से ई की x same derivative log x का, क्योंकि जब आप डेरिवेटिव करने गए आपको दो टर्म मिली, जब भी दो टर्म मिलेगी हम डेरिवेटिव का मल्टीप्लाई रूल अप्लाई करेंगे। तो हमने वो रूल लगाया। फिर से कई सोच रहे होंगे डिवाइड लगेगा, भाई डिवाइड में भी अगर दो टर्म मल्टीप्लाई में आपको मिलती है तो वहां पर उनका मल्टीप्लाई रूल फॉलो करेंगे। log x का डेरिवेटिव करेंगे प्लस log x same e की x का हम क्या करेंगे, डेरिवेटिव, ठीक है ना, माइनस ई की x log x, e की x log x, x square का डेरिवेटिव क्या होगा, टू एक्स, एक्स की पावर टू थी फोर हो जाएगी। अब फिर देखो आप क्वेश्चन में कहाँ कहाँ डेरिवेटिव बचा है, उसी टर्म का डेरिवेटिव आपने करना है, एक लॉगरिथमिक के साथ और ई की एक्स के साथ, बाकी कहीं डेरिवेटिव नहीं है। जो टर्म का हमने डेरिवेटिव कर दिया या सेम रखी थी उनके साथ आपने कोई हाथापाई नहीं करनी। एक्स स्क्वायर आपने सेम रखना है, ई की एक्स सेम रखना है, log x मिला डेरिवेटिव वन बाई एक्स होगा प्लस log x, ई की एक्स का डेरिवेटिव ई की एक्स माइनस ई की एक्स log x, और टू एक्स को पहले लिख देता हूँ, कई बार मल्टीप्लाई में वहाँ पर आप लिख दोगे तो वो गलत हो जाता है, और डिवाइड बाय एक्स की पावर फोर, सारे में से ई की एक्स कॉमन आ जाएगा, एक्स कॉमन आ जाएगा, जहाँ से एक्स कॉमन आना होगा, फिर आपके उसी के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। मैं ई की एक्स कॉमन ले लेता हूँ पूरे में से, और क्या कर लूँ भाई, एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई कर दूँ, एक्स कॉमन नहीं ले रहा मैं, ठीक है, एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई करूँगा, यहाँ पर एक्स रह जाएगा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर log x रह जाएगा, ठीक है, और ई की एक्स तो उसके नाम का कॉमन आ गया, यहाँ पर ई की एक्स गया तो माइनस के टू एक्स लॉग एक्स आ गया। आपका आंसर ऐसे भी हो सकता है। अगर आपको फिर से कुछ कॉमन नज़र आता है, जैसे इन दोनों में से लॉग एक्स कॉमन नज़र आता है तो आप लॉग एक्स क्या ले लोगे, कॉमन। या ऐसे भी कर सकते हैं, क्यू आर डी की इक्वेशन जब बनती है एक्स स्क्वायर वाली टर्म सेम, इसमें से और इसमें से क्या कॉमन आ जाएगा, एक्स, तो हमारा आंसर वो भी हो सकता है। वो डिपेंड करता है कि मैथ में क्या दिया गया है। लेकिन मेरे हिसाब से जब क्यू आर डी की इक्वेशन आती है तो क्यू आर डी की इक्वेशन का रूल फॉलो किया जाता है। एक्स स्क्वायर वाली टर्म सेम, दोनों के पास एक्स है, इनमें से एक्स कॉमन लिया जाएगा, ये one minus two log x रह जाएगा, वो आपका क्या होगा बेटा, आंसर होगा। तो ये क्वेश्चन भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, y is equal to, इसको मैं थोड़ा सा इजी बना लेता हूँ। अब मेरे दो टर्म यहाँ मल्टीप्लाई में, यहाँ मल्टीप्लाई में थोड़ा सा लेंथ ही होगा, तो मैंने क्या देखा, कोस बाय साइन को कोट एक्स लिख दूँ मैं, इजी बन जाएगा ना, डिवाइड में बस एक ही टर्म रह जाएगी। अगर ये एक्स प्लस साइन एक्स होता तब नहीं कर सकते थे, मल्टीप्लाई में था, इसको इसके डिवाइड में लिखा तो क्या बन गया, कोट। फिर इसका भी फॉर्मेट डिवाइड रूल वाला रूल फॉलो कर देते हैं, y का derivative d y by d x, नीचे वाली टर्म का होल स्क्वायर, जो फ्रेंड मिलने आया उसको देखकर खुश हो गया, इसको ऊपर बुलाएंगे, चाय पानी की व्यवस्था कीजिए, ऊपर वाला चाय पानी की व्यवस्था करेगा। मतलब यहाँ पर उस व्यवस्था का मतलब क्या है, हम उसका डेरिवेटिव करेंगे। हम डेरिवेटिव किसका करेंगे बेटा, ई की टू एक्स का, कोट एक्स का, माइनस ई की two x cot x same, और डेरिवेटिव किसका करेंगे हम, डिवाइड वाली टर्म, और डिवाइड में क्या आपके पास एक्स। तो देखिए आगे क्या आंसर आएगा। हमने डिवाइड रूल में इसको बांट दिया है। डिवाइड रूल में बांटने के बाद, डिवाइड रूल में इसको बांटने के बाद ये देखिए आपको डेरिवेटिव कहाँ कहाँ नज़र आता है। अगर डेरिवेटिव में दो टर्म फिर से मल्टीप्लाई मिलती है तो मल्टीप्लाई रूल अप्लाई करेंगे। Y का d y by d x, ठीक है, x ई की टू एक्स और कोट एक्स का मल्टीप्लाई रूल, मैं सीधे डेरिवेटिव कर दूं, कोई दिक्कत नहीं बेटा, डेरिवेटिव कर देते हैं रूल, क्योंकि पिछले में ये ऐसा ही क्वेश्चन तो आया था। एक्स मैं ऐसे कर देता हूँ, ई की two x same, derivative cot का माइनस के cosecant square x plus cot x same, e की टू एक्स का डेरिवेटिव ई की टू एक्स, पावर का डेरिवेटिव टू। मैंने बीच में एक स्टेप गायब कर दिया, कौन सा, मैंने इसको ऐसे बांटा नहीं, ये सेम इसका मैं डेरिवेटिव करूँगा, उस करने के नाम का डायरेक्ट मैंने डेरिवेटिव कर दिया, इसका कोट एक्स सेम रखा, ई की टू एक्स का डेरिवेटिव ई की टू एक्स इंटू टू, आगे जो टर्म है माइनस ई की टू एक्स कोट एक्स, और मेरे पास एक्स, एक्स का डेरिवेटिव क्या है वन, और डिवाइड बाय बेटा क्या है एक्स स्क्वायर। ई की टू एक्स कॉमन आ जाएगा पूरे में से, ठीक है, और उसके बाद जो जो टर्म बचेगी वो आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो आपका ये क्वेश्चन और हो गया। क्वेश्चन और भी बचा हुआ क्या कोई? हाँ, ये क्वेश्चन और बचा हुआ है, ये और कर लेते हैं। तो हमारे पास मैं आज तीन प्रॉपर्टी भी बताऊंगा आपको लॉगरिथमिक की, जो हमने प्लस वन में भी पढ़ी थी। लॉगरिथमिक अपनी तीन तरह की प्रॉपर्टी बनाता है। जिस साइंटिस्ट ने इसको ड्राइव किया था तो उसने तीन खासियत बताई थी कि इसका इनके हिसाब से सोल्व करेंगे, और अपनी एक टेबल बनाई थी। अब कोई ये सोच रहा लॉगरिथमिक फंक्शन क्यों आया, तो थोड़ा सा मैं बता दूंगा कि लॉगरिथमिक फंक्शन क्यों आया है, लास्ट में बताएंगे। Y is equal to one plus e की x, वन माइनस ई की x। रूट दिखे मन से आवाज़ आएगी, क्या आवाज़ आएगी? डेरिवेटिव करो, कर दिया, रूट मिला, वन बाई टू लिखा, जो भी फंक्शन था वो सेम लिखेंगे और उसी फंक्शन का हम क्या करेंगे, डेरिवेटिव। और यहाँ पर ये टर्म किस में है, डिवाइड में है। ये वाली टर्म पलट कर ऊपर चली जाएगी, one by two one minus e की एक्स, वन प्लस ई की एक्स हो जाएगा। इसका डिवाइड रूल से करेंगे, नीचे वाली टर्म है होल स्क्वायर कर देंगे, होल स्क्वायर नीचे वाली टर्म ऊपर आ जाएगी। इसमें भी मैं ऊपर वाली टर्म का डेरिवेटिव करेंगे, उसको लिखने की बजाय मैं यहाँ पर डेरिवेटिव ही लिख देता हूँ। ऊपर वाली टर्म का डेरिवेटिव वन का ज़ीरो और ई की एक्स का ई की एक्स पावर का वन माइनस ऊपर वाली टर्म सेम, ऊपर वाली टर्म सेम, नीचे वाली टर्म का हम डेरिवेटिव करेंगे तो देखिए क्या होगा, वन का ज़ीरो, ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स माइनस में था, ठीक है। दोनों में से क्या करें, हम ई की पावर एक्स कॉमन ले लेंगे, इसकी पावर हाफ है, इसकी पावर टू है, ये कटेगा। आंसर देखिए वन बाई टू ऊपर वन, वन प्लस ई की एक्स। मैं इसको इससे कैंसिल करूँगा तो इसकी पावर थ्री बाई टू बच जाएगी बेटा, ई की power x three by two. ऊपर देखिए, ऊपर वालों में से ई की एक्स कॉमन ले लेता हूँ, कॉमन ले लिया मैंने, और क्या बचा है मेरे पास, कॉमन लेने के बाद वन माइनस ई की एक्स बचा है यहाँ पर, ई की एक्स कॉमन लिया मैंने, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो वन प्लस ई की एक्स बचा, और ई की एक्स से बेटा ई की एक्स खल्लास हो जाएगा, एक और एक दो हो जाएगा, जो ये एक और एक मिलकर क्या होगा, दो होगा, उस दो से दो की कहानी ख़त्म हो जाएगी और हमारा आंसर आ जाएगा। हमारा आंसर है बेटा ई की एक्स वन प्लस ई की एक्स और वन माइनस ई की एक्स की पावर थ्री बाई टू। ठीक है, ये हमारा क्या होगा, आंसर होगा। तो आज हमने 7.4 एक्सरसाइज जो की है, एक्सरसाइज कौन सी बेटा, 7.4, उसके कितने क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं आप बच्चों ने, चार क्वेश्चन कंप्लीट करने हैं। ठीक है, कोई प्रॉब्लम हो तो व्हाट्सएप भेज देना। अब मैं बताता हूँ, अब बहुत सारी टर्म, बहुत बड़ी पावर है, जैसे दो की पावर एक हज़ार हो, दो की पावर एक हज़ार हो, क्यों हमने लॉगरिथमिक का यूज़ किया, दो की पावर एक हज़ार सोल्व करना महाभारत, एक सौ दो की पावर एक हज़ार, दस हज़ार, लाख, करोड़, कितनी भी होती सोल्व नहीं कर सकते। उस चीज़ को सोल्व करने के लिए एक स्पेशल टर्म आई, लॉगरिथमिक नाम का एक फंक्शन आया। और मान लो ये y is equal to है तो हम लॉग लेते हैं इसका, और ये क्या करता है, लॉगरिथमिक की तीन प्रॉपर्टी यहाँ बनाई उसने कि हम ऐसे ऐसे फॉलो करेंगे इसको तभी ये काम करेगा। लॉग m की power n, log m into n, क्योंकि ये तो डिज़ाइन करने वाले के ऊपर है कि उसने क्या क्या सोचा था। कई बार हम कोई चीज़ बना दें, हम ये बोलेंगे इसमें ऐसे ऐसे कमी है, आपने स्पेशल इसको ऐसे वर्क करना पड़ेगा। तो वैसे ही लॉगरिथमिक में कुछ कमियां थी, उस कमियों को उसने किसके द्वारा दर्शाया है कि हम इसको तो ऐसे लिखेंगे, पावर आगे ले आएंगे, m इंटू एन है, लॉग m प्लस एन कह सकते हैं, और अपनी एक पूरी टेबल बना दी सारी वैल्यूओं के लिए कि भाई ऐसा नहीं है कि आप अपने घर से ही आंसर निकाल लोगे। उसने बोला कि जो मैंने आपको टेबल दी है उस टेबल में से वैल्यू उठा के रखोगे तभी आपका आंसर आएगा, क्योंकि उसने सारे फंक्शनों के लिए आकलन किया कि क्या क्या नंबर हो सकते हैं, कैसे कितने हज़ार होंगे, दस हज़ार होंगे, तो आपने कैसे सोचना है। ठीक है, अब ये एक दस हज़ार दो सौ होता पॉइंट लगा के कुछ इस तरह की लॉगरिथमिक टेबल होती है जो केमिस्ट्री या फिजिक्स में आप न्यूमेरिकल करते हो। ठीक है, एक लेक्चर उसके लिए भी बना देंगे भाई लॉगरिथमिक टेबल कैसे देखनी है। ठीक है, तो अब इतनी बड़ी जो पावर है ये सोल्व नहीं कर पा रहे थे, लॉगरिथमिक आया आगे इस मैटर को सोल्व करने के लिए। वो क्या करता है, उसने अपना फंक्शन जो दिया है वो पावर आगे लेके आता है, जो दस हज़ार पावर होगी वो आगे आ जाएगी, और लॉग ऑफ वन ज़ीरो टू। फिर हम एक सौ दो की वैल्यू देखेंगे टेबल में जाकर, उसकी वैल्यू रखेंगे। हमारे पास ऐसा कोई मेथड नहीं है कि हम बता दें वैल्यू क्या है, हमें उसका रूल ही मानना पड़ेगा जो इसको सोल्व करने के लिए है। इसीलिए तो पागल थोड़े है, चार पांच पेज की टेबल बनाई उसने, पॉइंटों के लिए बनाई, सब कुछ बनाई, वो वैल्यू रखते हैं, फिर जाकर इसका क्या होता है, आकलन सोल्व होता है। अब जिस तरह ब्याज निकालना होता, पावर लिखते हैं हम चक्रवृद्धि ब्याज का, वन प्लस के आर बाई हंड्रेड की पावर टाइम प्रिंसिपल अमाउंट बनता है। टाइम मान लो कहीं पे पचास साल करना हो, अब पचास पचास टर्मों की थोड़े मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ऐसी ऐसी बहुत बड़ी पावर को सोल्व करने के लिए भी कौन सामने आता है, लॉगरिथमिक। बीकॉम के मैथ में जब ये हम इन कंपाउंड इंटरेस्ट का टॉपिक पढ़ते हैं, वहाँ पर इस तरह की चीज़ काम आती है, वहाँ पर सारे का सारा क्या चलता है, लॉगरिथमिक। अगर कोई बच्चा कॉमर्स का और वो ये सोच रहा हमारे लॉगरिथमिक क्या काम आएगा, आपके कॉमर्स में लॉगरिथमिक तब काम आएगा जब आप बीकॉम का मैथ पढ़ोगे। वहाँ पर एन्युटी किस्त का सिस्टम है और ब्याज का सिस्टम है। जब बहुत बड़ी पावर होगी तो वहाँ भी सामने कौन आएगा, लॉगरिथमिक। अपने इन तीन बातों के साथ चलेगा। उसने अपने तीन रूल दिए कि मैं इन रूल को मानकर ही इस टर्म को क्या करता हूँ, सोल्व करता हूँ। तो आशा करते हैं बेटा आपको पसंद आया होगा लेक्चर। पसंद आया तो लाइक ठोक दिया करो आप, कमेंट नहीं कर रहे ना भाई, बहुत पूरा लेक्चर देख लेते हैं, एक लेक्चर के ऊपर कम से कम दो या तीन कमेंट ही आते हैं। वो जो बच्चे कमेंट नहीं कर रहे भाई वो अच्छा नहीं कर रहे, ठीक है, मजाक में कह रहा हूँ, लेकिन आप बच्चों ने सीरियस नहीं लेना, तो आप बच्चों ने कमेंट करते रहना है कि भाई ये चीज़ समझ में आई है या नहीं आई है। कमेंट करने बहुत ज़रूरी है चैनल के ऊपर। और आप एक एक दो दो सब्सक्राइबर बढ़ाइए बेटा, एक एक दो दो आप बढ़ाओगे तभी बढ़ेंगे अब, ठीक है। और फिर लाइव सेशन आएगा तो लाइव सेशन में क्लास लेने का थोड़ा सा और चेंजेस हो जाएगा, क्योंकि हम डायरेक्ट उस क्वेश्चन के ऊपर आ जाएंगे भाई क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट डे होगा या उससे नेक्स्ट नेक्स्ट डे होगा, वो देखते हैं। लेकिन आपने तब तक बेटा इस लेक्चर के अनुसार यहाँ तक कि अपनी कॉपी क्या करनी है, कंप्लीट करनी है। ऐसा नहीं होगा लेक्चर होने के बाद या दो या तीन दिन क्लास में तो ऐसा होता है दो तीन दिन छोड़ देते भाई, लेकिन यहाँ पर रेगुलरिटी चलती रहेगी। आपका लेक्चर एक या वीक में, मैंने ये बोला था पाँच तो आएंगे आएंगे, छः भी हो सकते हैं। अगर किसी वीक में मूड होगा तो साथ के साथ लेक्चर भी हो सकते हैं, क्योंकि काम करने में ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा अब आपको। एक लेक्चर, एक लड़के ने तो ऐसा कर रखा है, ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट करके भेज रखी है, मतलब भेजी नहीं, उसने कुछ प्रॉब्लम पूछी थी इसकी, इस एक्सरसाइज के लास्ट क्वेश्चन उसमें से। अब देख सकते हो बच्चा, मतलब क-, हमने फार्मूले ही बताए थे और फार्मूले बताने के बेसिस पर ही उसने ये एक्सरसाइज क्या कर ली, अपनी कंप्लीट कर ली। तो मतलब आपके पास टाइम बहुत है, टाइम बहुत है तो आप पीछे वाला भी रिवाइज कर सकते हो और ये भी अगर रिवाइज करना हो तो आप दो बार वीडियो सुन सकते हो, ठीक है। तो बेटा मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ओके, तब तक के लिए बाय बाय। और आप बेटा लाइक और कमेंट करते रहना, ओके।